सो हेलो एवरीवन, आज के लेक्चर में हम पढ़ने वाले about RNA editing. So RNA editing का मतलब क्या होता है कि हम आरएनए की सीक्वेंस में चेंजेस ला रहे हैं, उसको आरएनए की सीक्वेंस को बदल देना बाय इंसर्जन और डिलीशन या फिर बेसिस को चेंज करके हम आरएनए को एडिट कर रहे हैं। सो RNA Editing को हम RNA Modification भी बोलते हैं कि हम क्या कर रहे हैं, आरएनए की जो सीक्वेंस है उसके अंदर चेंजेस ला रहे हैं, उसके अंदर मॉडिफिकेशंस ला रहे हैं। आपको पता है कि जो हमारे पास में एमआरएनए होता है, एमआरएनए से ही क्या बनता है, प्रोटीन बनता है। सो, अगर आप इस एमआरएनए के अंदर चेंजेस कर दोगे, अगर हम एमआरएनए के अंदर चेंजेस कर देंगे, उसको मॉडिफाई कर देंगे उसकी सीक्वेंस को, तो आपको एक डिफरेंट प्रोटीन मिलने वाला है। डिफरेंट प्रोटीन मिलेगा क्योंकि हमने एमआरएनए में सीक्वेंस चेंज कर दी, तो आपका प्रोटीन का जो फंक्शन है वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, राइट। सो वो भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा। सो, यहाँ पर इसीलिए हम बोल रहे हैं कि ये जो प्रोसेस होता है RNA Editing, ये आपको हेल्प करता है to create the diversity in the protein products from the limited number of genes. हमारे पास लिमिटेड नंबर ऑफ जीन्स से ही हम डाइवर्सिटी ला सकते हैं प्रोटीन में, क्योंकि अगर आपने एक भी बेस को अगर चेंज करा, एक भी बेस को अगर आपने चेंज करा सीक्वेंस में, तो पूरा का पूरा जो सीक्वेंस है, कोडोन है, वो चेंज हो जाएगा एंड आपको एक डिफरेंट प्रोटीन फंक्शन देखने को मिलेगा। सो, वही चीज़ यहाँ पर डेफिनेशन में लिखा है कि RNA Editing जो है, it is a process of changing और modifying the RNA nucleotides to change the amino acid sequence. अगर आप एमआरएनए में चेंज करोगे तो आपका जो प्रोटीन सीक्वेंस है वो भी ऑल्टर हो जाएगा। मोस्ट कॉमनली ये यूकैरियोट्स में देखा जाता है और टीआरएनए, एमआरएनए, आरआरएनए सभी तरीके के जो हमारे यूकैरियोटिक आरएनए है, ऐसा नहीं है कि एक ही में होता है, सबके अंदर ये देखा जाता है, RNA Editing हो सकती है। सो, अगर हम Types की बात करें कि RNA Editing के दो Types हैं। सबसे पहला है साइट स्पेसिफिक बेस मॉडिफिकेशन या फिर deamination, and the second is the insertion और डिलीशन, जो कि हम गाइड आरएनए की हेल्प से करेंगे। सो गाइड आरएनए क्या करेगा, हमें हेल्प करेगा टू डिलीट और insert the specific bases, the specific uridine bases. So सबसे पहले हम डिस्कस कर रहे हैं about the site specific base modification या फिर जिसको हम बोलते हैं site specific deamination. So site specific deamination का, डीएमिनेशन का मतलब क्या होता है? डीएमिनेशन का मतलब होता है कि जो अमाइनो ग्रुप है आप उसको रिमूव कर रहे हो। जैसे अगर एडेनिन के अंदर से अगर आप अमीनो ग्रुप का रिमूवल कर दोगे, डी एमिनेशन कर दोगे, तो ये आइनोसिन के अंदर कन्वर्ट हो जाएगा। सिमिलरली अगर आप साइटोसिन का डी एमिनेशन कर दोगे तो इससे यूरेसिल बन जाएगा। अगर आप यूरेसिल का डी एमिनेशन कर दोगे तो क्या बन जाएगा, साइटोसिन बन जाएगा। सो डी एमिनेशन का मतलब होता है अमाइनो ग्रुप का रिमूवल करना, और साइट स्पेसिफिक यानी कि एक पर्टिकुलर साइट पे हम ये चीज़ करने वाले हैं।
अब इसका जो Example है that is found in our GI system, that is gastro intestinal system के अंदर ये देखा जा सकता है। हमारे जीआई सिस्टम के अंदर, गैस्ट्रो इंटेस्टिनल सिस्टम के अंदर बहुत सारे क्या होते हैं, लिपोप्रोटीन्स होते हैं, जैसे वीएलडीएल है, काइलोमाइक्रॉन्स है, तो ये सभी को हम क्या बोलते हैं, लिपोप्रोटीन्स बोलते हैं। इसमें से एक जो हमारे पास में है यहाँ पर Example में, that is the apolipoprotein B, that is the apolipoprotein B. ये जो प्रोटीन होता है ये क्या करता है, ट्रांसपोर्ट में हेल्प करता है। ये क्या करेगा, जो फैट होता है या कोलेस्ट्रॉल होता है उसका जो ट्रांसपोर्ट है उसमें हेल्प करता है एपोलिपोप्रोटीन बी। एंड ये किसका पार्ट होता है, एचडीएल का, एलडीएल का, वीएलडीएल का ये पार्ट होता है। सो, यहाँ पे आपको डिफरेंट लिपोप्रोटीन्स दिख रहे हैं। हमारी बॉडी के अंदर जो डिफरेंट लिपोप्रोटीन्स होते हैं, एपोप्रोटीन इनका पार्ट होता है, मतलब काइलोमाइक्रॉन जो है, लिपोप्रोटीन का मतलब क्या है कि जिसमें लिपिड भी होगा और प्रोटीन भी होगा। सो, ये जो लिपो एपोप्रोटीन्स होते हैं ये इनका पार्ट होते हैं। जैसे काइलोमाइक्रॉन के अंदर आपको एपो बी फोर्टी एट मिलेगा, V L D L very low density lipid, I D L, L D L, H D L high density lipid, low density lipid, सभी के अंदर आपको क्या मिल रहा है, यहाँ पर एपोप्रोटीन्स मिल रहे हैं। हर एक का जो फंक्शन है आप ध्यान से अगर देखेंगे तो ये क्या कर रहे हैं, फैट का ट्रांसपोर्ट कर रहे हैं, फैट का ट्रांसपोर्ट कोलेस्ट्रॉल के ट्रांसपोर्ट में हेल्प कर रहे हैं। सो एपोप्रोटीन्स जो होते हैं वो इनके लिपोप्रोटीन के स्ट्रक्चर में आपको देखने को मिलते हैं एपोप्रोटीन्स, और इनका काम क्या होता है कि ये फैट और कोलेस्ट्रॉल का ट्रांसपोर्ट में हेल्प करते हैं। अब ये जो एपोलिपोप्रोटीन होता है इसका जो एमआरएनए होता है उसमें जो एक्सॉन नंबर 26 है, देखो एमआरएनए के अंदर जो एक्सॉन नंबर 26 है उसकी क्या सीक्वेंस है, सी ए ए है, सी ए ए है, मतलब ये एमआरएनए है, इससे आगे जाकर के प्रोटीन बनेगा। तो इसका जो एमआरएनए है, इसका जो एक्सॉन नंबर 26 है उसमें सीक्वेंस क्या है, सी ए ए। अब ये टिश्यू स्पेसिफिक होता है, इसमें एडिटिंग जो है टिश्यू स्पेसिफिक होती है। क्या होती है यहाँ पर, टिश्यू स्पेसिफिक एडिटिंग होती है। सो, अगर लिवर में होगा तो कोई एडिटिंग नहीं होगा और इंटेस्टाइन में होगा तो यहाँ पर एडिटिंग होगी। सो, यहाँ पे आप देख रहे हैं this is the apolipoprotein का एमआरएनए, राइट। ये क्या है, एमआरएनए है, और इसके अंदर जो सी ए ए है that is exon number 26 पे क्या सीक्वेंस है, सी ए ए है। सो, अब यहाँ पर क्या होगा कि एमआरएनए जो है एपोलिपोप्रोटीन का, डिपेंडिंग अपॉन कि टिश्यू टाइप कौन सा है, यहाँ पर डीएमिनेशन होने वाला है। अगर आप ध्यान से देखें कि यहाँ पर अगर लिवर के अंदर, लिवर सेल्स की हम बात करें और इधर बात कर रहे हैं इंटेस्टिनल सेल्स की, सो अगर लिवर के अंदर होता है तो लिवर के अंदर कोई भी एडिटिंग नहीं होती है, मतलब सी ए ए जो है वो अभी भी स्टिल क्या है, सी ए ए ही है, तो यहाँ पर कोई भी एडिटिंग नहीं हुआ है। लेकिन अगर हम बात करें इंटेस्टाइन की, तो इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, डीएमिनेशन होता है। इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, डीएमिनेशन होता है, जिसकी वजह से जो साइटोसिन है वो यूरेसिल में कन्वर्ट हो जाता है। साइटोसिन यूरेसिल में कन्वर्ट हो जाता है due to the deamination. So यहाँ पे आप देख रहे हैं कि अब ये क्या बन चुका है हमारा, सी ए ए की जगह अब यू ए ए बन चुका है, और यू ए ए हमें पता है कि स्टॉप कोडोन होते हैं। यू ए ए क्या होता है हमारे यहाँ, स्टॉप कोडोन होते हैं। स्टॉप कोडोन तीन होते हैं आपके, U A A, U A G and U G A. ये हमारे पास क्या होते हैं, स्टॉप कोडोन होते हैं। यू आलू आलू, यू आलू गोभी, यू गोभी आलू, इस तरीके से आप याद कर सकते हो। तो ये हमारे पास स्टॉप कोडोन्स होते हैं। सो यहाँ पे क्या आ गया हमारे पास में, स्टॉप कोडोन आ गया है ड्यू टू द डीएमिनेशन। अगर हम लिवर की बात करें तो लिवर में क्या हो रहा है, ट्रांसलेशन हो रहा है। लिवर के अंदर ट्रांसलेशन हो रहा है पूरे के पूरे एमआरएनए का, पूरे के पूरे एमआरएनए का हमारे पास में हो रहा है यहाँ पर क्या, ट्रांसलेशन के बाद में जो प्रोटीन बनेगा वो क्या बनेगा, एपो बी हंड्रेड। यहाँ पे क्या बनेगा, एपो हंड्रेड बनेगा, एपो हंड्रेड मिलेगा। लेकिन यहाँ पर कंप्लीट प्रोटीन का हो गया सिंथेसिस, कंप्लीट प्रोटीन बन गया। इंटेस्टाइन की अगर हम बात करें, इधर आओ इंटेस्टाइन के ऊपर, इंटेस्टाइन में क्या दिक्कत हो रही है कि U A A stop codon जो है वो पहले ही आ चुका है, ड्यू टू द डीएमिनेशन पहले ही आ चुका है यू ए ए। तो आप सीक्वेंस ध्यान से अगर आप यहाँ पर देखोगे तो देखो यहाँ पर सी ए ए, यहाँ पर जो स्टॉप कोडोन है वो कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पर स्टॉप कोडोन एंड में आ रहा है और यहाँ पर स्टॉप कोडोन पहले ही आ चुका है। So in case of the intestine वाले जो सेल्स हैं वहाँ पर ट्रांसलेशन जो है पार्शियल होगा। इंटेस्टाइन के अंदर there will be translation of partial sequence of RNA, जिसकी वजह से जो आपको प्रोटीन का लेंथ मिलेगा वो भी छोटा मिलेगा। सो यहाँ पे क्या बनेगा आपके पास, एपो बी फोर्टी एट मिलेगा, एपो बी फोर्टी एट मिलेगा।
सो, यहाँ पर एपो हंड्रेड मिल रहा है और यहाँ पर क्या मिल रहा है, एपो फोर्टी एट मिल रहा है। एपो फोर्टी एट का मतलब होता है कि उसके अंदर सिर्फ फोर्टी एट परसेंट है, ओनली फोर्टी एट परसेंट है ऑफ एपो हंड्रेड। हंड्रेड में से खाली फोर्टी एट परसेंट उसके अंदर है। Apo forty eight means that it has only forty eight percent, क्योंकि यहाँ पर स्टॉप कोडोन जो है वो पहले ही आ चुका है due to the deamination. So वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखी है कि लिवर के अंदर अगर होगा तो फिर कोई एडिटिंग नहीं हो रही, पूरा प्रोटीन ट्रांसलेशन हो रहा है, पूरे प्रो-, प्रोटीन बन रहा है, पूरा एमआरएनए का ट्रांसलेशन हो रहा है एंड आपको एंड प्रोडक्ट जो मिल रहा है वो पूरा प्रोटीन मिल रहा है, एपो बी हंड्रेड मिल रहा है। सो यहाँ पर लंबा प्रोटीन बन रहा है। इंटेस्टाइन के अंदर क्या होता है, डीएमिनेशन हो जाता है, जो हमारा साइटोसिन है वो यूरेसिल से रिप्लेस हो जाता है, तो U A A stop codon पहले ही आ गया है, तो इनकम्प्लीट या फिर पार्शियल ट्रांसलेशन होता है। तो जो, अ, प्रोटीन है वो आपको एपो बी फोर्टी एट मिलता है, जो जिसका साइज़ क्या होता है, छोटा होता है, शॉर्ट प्रोटीन यहाँ पर मिलता है। अब जो सेकेंड टाइप आता है, सेकेंड टाइप क्या आता है, इंसर्जन और डिलीशन एडिटिंग कैसे होती है, इंसर्जन और डिलीशन एडिटिंग कैसे होती है। तो सबसे पहले इंसर्जन की बात करेंगे। इंसर्जन में आप देख रहे हैं यहाँ पर कि हमारे पास यहाँ पे प्री एमआरएनए है और यहाँ पे we have the guide RNA. यहाँ पे ये क्या है आपके पास, गाइड आरएनए है। गाइड आरएनए की अगर हम बात करें तो गाइड आरएनए जो होता है उसके तीन डोमेन्स होती हैं। सबसे पहला डोमेन है फाइव प्राइम डोमेन। जो फाइव प्राइम रीजन होता है वो कॉम्प्लीमेंट्री होता है प्री एमआरएनए के, तो ये कॉम्प्लीमेंट्री है इस प्री एमआरएनए के। जो सेंट्रल डोमेन होती है, ये क्या आपकी सेंट्रल डोमेन है। सेंट्रल डोमेन के अंदर नेसेसरी इंफॉर्मेशन होती है कि क्या चीज़ हमें इंसर्ट करनी है या डिलीट करनी है प्री एमआरएनए में, क्या इंसर्ट होना चाहिए, क्या डिलीट होना चाहिए, किस तरीके से एडिटिंग होना चाहिए, कौन से बेस को हमें रिमूव करना है, कौन से को डिलीट करना है। तो वो जो इन्फॉर्मेशन होती है वो सेंट्रल डोमेन में होती है और ये नॉर्मली थर्टी टू फोर्टी न्यूक्लियोटाइड्स लेंथ में होती है। अगर हम बात करें थ्री प्राइम जो हमारा एंड है गाइड आरएनए का, that is characterised by the poly U tail. तो यहाँ पे आपको पॉली यू टेल देखने को मिलेगा थ्री प्राइम एंड पे। तो ये तो बात हो गई गाइड आरएनए के स्ट्रक्चर के बारे में। अब एडिटिंग कैसे चालू होती है वो देखते हैं। तो सबसे पहले जो प्री एमआरएनए है वहाँ पर कौन आकर के बाइंड होता है, गाइड आरएनए बाइंड होता है। गाइड आरएनए बाइंड होता है एंड बाइंडिंग के बाद क्या होता है कि जो टारगेट साइट है एमआरएनए की वहाँ पर क्लिवेज होती है। वहाँ पे क्या होती है, क्लिवेज होती है। सो ये मान लीजिए कि मुझे यहाँ पर जो है यूरिडीन को इंसर्ट करना है, तो मुझे को, मेरे को टारगेट पता चल गया है, तो यहाँ पर क्या होता है, क्लिवेज होती है। वो कौन करता है, यूरिडिल ट्रांसफरेज यहाँ पर आएगा और यहाँ पे क्या हो जाएगा, एडिशन हो जाएगा यूरिडिन का।
सो, यहाँ पे आप देख रहे हैं कि यूरिडीन को ऐड कर दिया गया है, इंसर्जन हो चुका है, यहाँ पर इंसर्जन हो गया। उसके बाद में क्या होगा कि जो दोनों हमारे पास में फ्रैगमेंट्स थी उनका फाइनली रीलाइगेशन हो जाएगा दोनों फ्रैगमेंट्स का। यहाँ पर लाइगेशन कौन करेगा? लाइगेज एंजाइम क्या करता है, यहाँ पर लाइगेशन करता है। अब ये तो बात हुई इंसर्जन की, अब यहाँ पर डिलीशन भी हो सकता है। देखो जो गाइड आरएनए है, जो हमारा गाइड आरएनए है उसके अंदर डिपेंडिंग अपॉन कि उसके अंदर इंफॉर्मेशन इस टेम्पलेट के अंदर गाइड आरएनए का जो हमारा सीक्वेंस है, जो टेम्पलेट है, रीजन है गाइड आरएनए का, उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन है डिपेंडिंग अपॉन द इंफॉर्मेशन जो उस गाइड आरएनए के अंदर प्रेजेंट है, जो यूरिडीन है उसको ऐड भी किया जा सकता है, उसको डिलीट भी किया जा सकता है फ्रॉम द प्री एमआरएनए। और एडिशन का काम किसने करा? हमारे यूरिडल ट्रांसफरेज ने। और डिलीशन का काम कौन करता है? यूरिडल एक्सोन्यूक्लियस यहाँ पर डिलीशन का काम करता है। यहाँ पे सिमिलरली आप यहाँ पे देख सकते हो डिलीशन कैसे हो रहा है कि गाइड आरएनए है, यहाँ पे ये वाला जो यूरिडीन है इसको डिलीट करना है, तो डिलीट करने का काम कौन करेगा? यूरिडल एक्सोन्यूक्लियस यहाँ से उसको डिलीट कर देगा और फिर जो दोनों फ्रैगमेंट्स हैं उनका लाइगेशन हो जाएगा with the help of the ligase enzyme, उनका क्या हो जाएगा? लाइगेशन हो जाएगा। सो RNA Editing की वजह से क्या हो सकता है कि जो आपके कोडोन्स हैं वो ही ऑल्टर हो सकते हैं। तो एमआरएनए के अंदर पहले सीक्वेंस मान लो जी ए जी, ए ए सी, सी यू सी, ये आपकी सीक्वेंस थी। दिस वाज बिफोर, मैं यहाँ पे लिख देती हूँ कि ये हमारे पास बिफोर एडिटिंग वाला सिचुएशन था। एडिटिंग की वजह से यहाँ पर नए जो यूरेसिल ऐड हुए हैं जिन और ल्यूसिन, सो तीन जो है, तीन बेसेस मिलकर के एक कोडोन बनाते हैं। तो जी ए जी जो होता है वो ग्लूटामिक एसिड के लिए कोड करता है। तो आपके पास क्या सीक्वेंस आ रही थी? ग्लूटामिक एसिड, एस्पेरेजिन, ल्यूसिन। लेकिन जैसे ही हमने क्या करा यहाँ पर इंसर्जन किया तो फिर आपकी पूरा का पूरा जो सीक्वेंस था वही चेंज हो गया। अब जो नए कोडोन्स हैं वो किसको कोड कर रहे हैं? एस्पेरेजिन को। यहाँ पर जो नए कोडोन्स हैं वो किसको कर रहे हैं? एस्पार्टिक एसिड को, सिस्टीन को, आइसोल्यूसिन को और प्रोलीन को। So this is like after, after editing. So RNA editing से क्या हो सकता है कि जो कोडोन्स हैं एमआरएनए के अंदर वो ऑल्टर हो सकते हैं। तो इससे, इस एमआरएनए से जो प्रोटीन बनेगा वो भी पूरा क्या हो जाएगा, अगर आप एमआरएनए के अंदर एडिटिंग करोगे तो उससे जो प्रोटीन बनेगा वो भी क्या हो जाएगा, ऑल्टर हो जाएगा। So that's all for today. अगर वीडियो आपके लिए हेल्पफुल था तो प्लीज़ अपने फ्रेंड्स के साथ भी शेयर करें एंड अगर आप चैनल पर नए हैं don't forget to subscribe for more updates. Thank you and have a great day.